नमस्कार प्यारे साथियों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज है संडे और संडे के दिन आपको मिलेगी वीकली Current Affairs की क्लास। आज अपने पढ़ेंगे 4 मार्च से लेकर 10 मार्च 2024 तक, क्योंकि आज संडे है तो संडे के दिन अपने जो पीछे का अपने जो एक सप्ताह के अंदर जो करंट अपने पढ़ लिया है उसको अपने संडे के दिन रिवाइज करते हैं, क्योंकि पीछे का करंट भी अपने साथ साथ में रिवाइज करना जरूरी है, क्योंकि साथ साथ में करंट पीछे का अपने याद होना चाहिए। तो आज संडे के दिन अपने वीकली रिवीजन Current Affairs की क्लास आपको मिलेगी। तो ये 4 मार्च से लेकर 10 मार्च 2024 तक अपने जो टॉप 50 जो करंट के क्वेश्चन बनते हैं वो आज इस क्लास के अंदर पढ़ेंगे। तो सारे विद्यार्थी एक बार सेशन को लाइक शेयर करेंगे और जो साथी हमारे इस चैनल पर नहीं है तो जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके पास ले बेल आइकन का घंटा दबाएं ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। ये class UPSC, RPSC, first grade, SI, Rajasthan police 2024 के अंदर ऑल एग्जाम के लिए जो संडे के दिन जो आपको भी ये मेरी वीकली क्लास मिलती है, ये क्लास आपके लिए रामबाण है साबित होगी। और इसका टेस्ट जो आज आपको ये क्लास मिल रही है, कल आपको इसका टेस्ट मिल जाएगा सोमवार के दिन। जो अपनी वार्षिक Current Affairs की टेस्ट सीरीज चल रही है इसके अंदर आपको डेली लाइव क्लास का टेस्ट मिल रहा है। फिर संडे के दिन जो वीकली मिलता है वो सोमवार को आपको टेस्ट मिलता है। फिर मंथली टेस्ट भी आपको, जैसे अभी फरवरी का मंथली टेस्ट भी मिल गया और मंथली पीडीएफ भी आपको मिल जाती है, जिसमें आप प्रिंट निकाल के आप बढ़िया तरीके से अध्ययन कर सकते हो। और इसके अलावा अपनी फर्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता की चल रही है, इंडियन पॉलिटी की चल रही है और इसके अलावा भारत और राजस्थान एलडीसी की चल रही है। कोई साथी एनसीईआरटी बुक की लेना चाहे, जनरल साइंस की है, Rajasthan police कांस्टेबल है, आरपीएससी आरएसएम द्वारा ओल्ड क्वेश्चनों की टेस्ट सीरीज चल रही है। तो आप पर, प्ले स्टोर से PRATAP CLASSES का ऐप डाउनलोड करें, वहां से ये सारी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। तो स्टार्ट करें आज की क्लास। सभी साथियों को गुड मॉर्निंग। पहला क्वेश्चन देखो, भारत और किस देश के बीच एक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास समुद्र लक्ष्मण अभ्यास 28 फरवरी से 2 मार्च 2024 तक आयोजित किया गया। तो ये किसके बीच हुआ? ये हुआ है भारत और मलेशिया के बीच में। किस कौन सा अभ्यास है? समुद्र लक्ष्मण अभ्यास। कब से हुआ? ये 28 फरवरी से लेकर 2 मार्च तक ये अभ्यास है चला था। किसके बीच हुआ? भारत और मलेशिया के बीच। हाल ही में 5 करोड़ आयुष्मान कार्ड बनाने वाला देश का पहला राज्य बना है। हाल ही में 5 करोड़ आयुष्मान कार्ड बनाने वाला देश का पहला राज्य बन गया और वो बन चुका है उत्तर प्रदेश। कौन सा राज्य बन गया? उत्तर प्रदेश राज्य बन चुका है।
पीएम मोदी ने किस राज्य के धनबाद के सिंदरी में हिंदुस्तान उर्वरक और रसायन लिमिटेड सिंदरी उर्वरक संयंत्र राष्ट्र को समर्पित किया है? तो ये किस राज्य के अंदर है? ये स्थित है, आपको पता है कहाँ पर है? झारखंड के अंदर। कहाँ पर है? ये झारखंड के अंदर है धनबाद के सिंदरी में। एक तो है हिंदुस्तान उर्वरक और एक है रसायन लिमिटेड सिंदरी उर्वरक संयंत्र, इन्होंने राष्ट्र को समर्पित कर दिया। कहाँ पर है ये? झारखंड में। हाल में धर्मेंद्र प्रधान ने किस राज्य के स्नातकों के लिए प्रोजेक्ट ओडीआई सर्व लॉन्च किया है? हाल ही में अपने केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान, उन्होंने किस राज्य के स्नातकों के लिए प्रोजेक्ट ओडीआई सर्व लॉन्च किया? ये किया है उड़ीसा राज्य के स्नातकों के लिए। किस राज्य के? उड़ीसा राज्य के स्नातकों के लिए लॉन्च किया। किस भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी को संसद की सुरक्षा व्यवस्था का प्रमुख नियुक्त किया गया? किस भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी को संसद की सुरक्षा व्यवस्था का प्रमुख नियुक्त किया गया? ये किया गया अनुराग अग्रवाल को। ऑप्शन नंबर एक किसको किया गया? अनुराग अग्रवाल को। किस राज्य के सीएम ने एफआईएच ओडिशा हॉकी पुरुष विश्व कप 2023 नामक पुस्तक का विमोचन किया है? तो इस नाम से पता चल रहा है तो ये उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक। कौन है? उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक। उन्होंने एफआईएच ओडिशा हॉकी पुरुष विश्व कप 2023 की पुस्तक का विमोचन इन्होंने किया है। किसने? उड़ीसा के सीएम। संयुक्त राष्ट्र की पूर्व सहायक महासचिव लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी ने किस शहर में पहली पुस्तक स्वेलोइंग द सन लॉन्च की है? संयुक्त राष्ट्र की पूर्व सहायक महासचिव लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी ने किस शहर में पहली पुस्तक है स्वेलोइंग द सन लॉन्च की? ये किया उन्होंने पहली बार मुंबई के अंदर। कहां पर लॉन्च की है? पहली बार है मुंबई के अंदर। किस शहर में 21 फीट ऊंची महाराणा प्रताप की प्रतिमा का अनावरण किया गया? किस शहर में 21 फीट ऊंची महाराणा प्रताप की प्रतिमा का अनावरण किया गया? ये किया गया हैदराबाद के अंदर। कहां पर किया गया? हैदराबाद के अंदर इसका अनावरण किया गया। किस मंत्रालय ने पोषण उत्सव सेलिब्रेटिंग न्यूट्रिशन का आयोजन किया है? किस मंत्रालय ने पोषण उत्सव सेलिब्रेटिंग न्यूट्रिशन का आयोजन किया? ये किया है महिला व बाल विकास मंत्रालय ने। किसने किया है? महिला व बाल विकास मंत्रालय। वर्तमान में महिला विकास बाल विकास मंत्री कौन है? स्मृति ईरानी। कौन है? श्रीमती स्मृति ईरानी। हाल में पहले स्वदेशी रूप से निर्मित हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो पहले स्वदेशी रूप से निर्मित ये हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? इसका किया गया उद्घाटन गुजरात के अंदर। कहां पर किया गया? गुजरात राज्य में।
विकसित भारत संकल्प यात्रा में कौन सा राज्य देश में प्रथम स्थान पर रहा है? हाल ही में विकसित भारत संकल्प यात्रा में कौन सा राज्य देश में सबसे टॉप पर रहा? वो रहा है राजस्थान राज्य। कौन सा राज्य रहा? राजस्थान। किस केंद्रीय मंत्री ने हज सुविधा ऐप लॉन्च किया है? किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा हज सुविधा ऐप लॉन्च किया गया? तो ये क्या है, महिला व बाल विकास मंत्री है स्मृति ईरानी। किसने? स्मृति ईरानी ने हज सुविधा ऐप लॉन्च किया है। जो हज की यात्रा करते हैं ना लोग, उनके लिए उनकी यात्रा सुचारू रूप से सफल हो सके, उनके लिए हज सुविधा ऐप लॉन्च किया गया। अमित शाह ने किस शहर में राष्ट्रीय शहरी सहकारी वित्त और विकास निगम लिमिटेड का उद्घाटन किया? तो इन्होंने किया है नई दिल्ली के अंदर। कहां पर किया है? नई दिल्ली के अंदर अमित शाह ने राष्ट्रीय शहरी सहकारी वित्त और विकास निगम लिमिटेड का उद्घाटन किया। हाल ही में किसे महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? हाल ही में किसे महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? ये किया गया डॉक्टर प्रदीप महाजन को। ऑप्शन नंबर डी किसको किया गया? डॉक्टर प्रदीप महाजन को। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह किस शहर में आईएनएस गरुड़ पर सीहॉक्स हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन को शामिल किया है? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह अपने उन्होंने किस शहर के अंदर आईएनएस गरुड़ पर सीहॉक्स हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन को शामिल किया? ये किया है कोची शहर में। कहां पर शामिल किया है? कोची शहर में हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन को शामिल किया। हाल ही में बीएसएफ को किस देश के रूप में देश की पहली महिला स्नाइपर मिली है? हाल ही में बीएसएफ को किस के रूप में देश की पहली महिला स्नाइपर के रूप में मिली? तो वो मिली है सुमन कुमारी। कौन मिली है? सुमन कुमारी। भारत ने किस नदी पर बांध बनाकर पाकिस्तान जाने वाले पानी को रोका है? ये काफी लंबा विवाद चला था, काफी लंबे समय तक है, अब जाके इस पर निर्णय हुआ है। तो भारत ने किस नदी पर बांध बनाकर पाकिस्तान जाने वाले पानी को रोका? ये बनाया है रावी नदी पर। किस नदी पर बनाया? रावी नदी पर। हाल ही में बहत्तर साल के शहबाज शरीफ ने कितनी बार पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बन गए? तो आपको सभी को पता है अभी पाकिस्तान के नए सीएम बने हैं शहबाज शरीफ है और ये पाकिस्तान के दूसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं। अगर आपसे क्रम पूछे तो क्रम ये चौबीसवें प्रधानमंत्री बने हैं और वैसे आपसे पूछे तो ये दूसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं। 2 मार्च 2024 को किसने भारत के पहले A S T D S tug ocean grace और एक मेडिकल मोबाइल यूनिट का उद्घाटन किया है? तो ये किया है सर्बानंद सोनोवाल ने। ऑप्शन नंबर ए किसने किया है? सर्बानंद सोनोवाल ने। किस राज्य सरकार ने इंदिरा आवास योजना शुरू करने की घोषणा की? किस राज्य सरकार ने इंदिरा आवास योजना शुरू करने की घोषणा की? यह की है तेलंगाना की सरकार ने। किसने की है? तेलंगाना की सरकार ने इंदिरा आवास योजना शुरू करने की घोषणा की।
हाल में भारतीय फार्मा मानकों को मान्यता देने वाला दुनिया का पहला स्पेनिश भाषी देश कौन सा है? हाल ही में भारतीय फार्मा मानकों को मान्यता देने वाला दुनिया का पहला स्पेनिश भाषी देश कौन सा बना? तो ये बन चुका है निकारगुआ। कौन सा बन गया? निकारगुआ बन चुका है। हाल में ईरान के इमर्जिंग उपग्रह पारस वन को अंतरिक्ष में किसने लॉन्च किया? हाल ही में ईरान के इमर्जिंग उपग्रह पारस वन को अंतरिक्ष में किसने लॉन्च किया? ये लॉन्च किया है रूस ने। ये तो है, वैसे तो ये ईरान का है इमर्जिंग उपग्रह पारस वन, लेकिन लॉन्च इसको किसने किया? तो ये रूस देश के द्वारा लॉन्च किया गया इसको। हाल में प्रो कबड्डी लीग के दसवें संस्करण का चैंपियन कौन बना है? हाल ही में प्रो कबड्डी लीग के दसवें संस्करण का चैंपियन कौन बना? तो वो बन चुका है Puneri Paltan. Option number B कौन बन गया? पुनेरी पलटन बन चुका है प्रो कबड्डी लीग का दसवें संस्करण का चैंपियन। I N A Jatayu का उद्घाटन किस केंद्र शासित प्रदेश में हुआ है? I N A Jatayu का उद्घाटन किस केंद्र शासित प्रदेश में हुआ? ये हुआ है लक्षद्वीप के अंदर। तो हमारे रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह द्वारा उन्होंने लक्षद्वीप के अंदर I N A Jatayu का उद्घाटन किया है। ये जटायु ध्यान रखना, एक पोत होता है जिसे जहाज होते हैं ना, पोत है पानी वाले, तो वो है जटायु। कौन सी राज्य सरकार मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान की शुरुआत की है? किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान की शुरुआत की? ये की है यूपी की सरकार ने। किसने की है? यूपी के सीएम है योगी आदित्यनाथ, उनके द्वारा मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान की शुरुआत की गई। हाल ही में किसने अदिति योजना की शुरुआत की है? अदिति योजना, तो अदिति योजना किसके द्वारा शुरुआत की गई? तो ये हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा अदिति योजना की शुरुआत की गई है। हाल ही में ब्रजेश मेहरोत्रा किस राज्य के नए मुख्य सचिव बने हैं? हाल ही में ब्रजेश मेहरोत्रा किस राज्य के नए मुख्य सचिव बने? तो ये बन चुके हैं बिहार के। किस राज्य के बन गए? ये बिहार राज्य के नए मुख्य सचिव हैं, बन चुके हैं। हाल ही में स्पीड पेट्रोल के लिए बीपीसीएल ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? हाल ही में स्पीड पेट्रोल के लिए बीपीसीएल ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? ये बनाया नीरज चोपड़ा को। ऑप्शन नंबर एक, किसको बनाया? नीरज चोपड़ा को। नीरज चोपड़ा ने अभी स्पीड पेट्रोल के लिए बीपीसीएल ने, यानी कि भारतीय पेट्रोल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने नीरज चोपड़ा को ब्रांड एम्बेसडर बनाया। किस आईआईटी ने चार दिवसीय अखिल भारतीय अनुसंधान विद्वान शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी की? तो ये की है आईआईटी मद्रास ने। किसने की है? आईआईटी मद्रास ने चार दिवसीय अखिल भारतीय अनुसंधान विद्वान शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी की है। किसने? आईआईटी मद्रास ने।
भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने 4 मार्च 2024 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो 4 मार्च को अपने बनाते हैं भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण है और अब की बार 4 मार्च के दिन उन्होंने अपना एक सौ चौहत्तरवां स्थापना दिवस है बनाया। कौन सा स्थापना दिवस है? एक सौ चौहत्तरवां। हाल ही में केंद्र ने केंद्र के भारत म्यांमार सीमा पर बाड़ लगाने और एफएमआर को निरस्त करने के खिलाफ किसने प्रस्ताव पारित किया? ये किया है, ध्यान रखना, किसने? नागालैंड और मिजोरम ने। तो नागालैंड और मिजोरम की विधानसभा के द्वारा जो भारत म्यांमार पर म्यांमार पर जो सीमा बाड़ लगाने और एफएमआर है उसको निरस्त करने के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया। इसका उत्तर हो जाएगा ए और बी दोनों। हाल ही में किसने शीर्ष प्रदूषणकारी तेल और गैस साइटों की निगरानी के लिए मीथेन सेट लॉन्च किया है? तो ये शीर्ष प्रदूषणकारी तेल और गैस साइटों की निगरानी के लिए मीथेन सेट लॉन्च किया, तो ये किया है स्पेस एक्स ने। किसने लॉन्च किया? ये स्पेस एक्स के द्वारा लॉन्च किया गया। हाल ही में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो रेल सेवा का उद्घाटन किस शहर में हुआ? हाल ही में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो रेल सेवा का उद्घाटन है किस शहर में हुआ? यह हुआ है कोलकाता के अंदर। कहां पर हुआ है? कोलकाता में इसकी शुरुआत हो चुकी है हुगली नदी पर। कोलकाता में कहां पर है? हुगली नदी पर। यतिन भास्कर दुग्गल ने राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव में 2024 में प्रथम पुरस्कार जीता। इनका संबंध किस राज्य से है? तो यतिन भास्कर ने भास्कर दुग्गल ने राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 के अंदर प्रथम पुरस्कार जीत लिया। इनका कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये हरियाणा के रहने वाले हैं। किस राज्य के? हरियाणा के। किस राज्य द्वारा भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया? किस राज्य द्वारा भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला ओटीटी लॉन्च प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया? ये किया है केरल राज्य में। कहां पर लॉन्च किया गया? केरल राज्य में लॉन्च किया गया। किस टीम ने पहली बार यूएफए महिला राष्ट्र लीग जीतकर फ्रांस पर ऐतिहासिक जीत हासिल की? किस टीम ने पहली बार यूएफए महिला राष्ट्र लीग जीतकर फ्रांस पर ऐतिहासिक जीत हासिल की? तो ये जीती है स्पेन ने। किसने जीती है? स्पेन ने जीत हासिल की है। पूर्व विश्व कप कांस्य विजेता साई प्रणीत ने संन्यास की घोषणा की। इनका संबंध किस खेल से है? पूर्व विश्व कप है कांस्य विजेता साई प्रणीत ने संन्यास की घोषणा कर दी और इनका संबंध किस खेल से है? इनका संबंध है बैडमिंटन के खिलाड़ी। किसके हैं ये? बैडमिंटन के खिलाड़ी। आईआईएचआर का तीन दिवसीय राष्ट्रीय बागवानी मेला 2024 किस शहर में आयोजित हुआ? आईआईएचआर का तीन दिवसीय राष्ट्रीय बागवानी मेला 2024 किस शहर में आयोजित हुआ? ये आयोजित हुआ है बेंगलुरु के अंदर। कहां पर आयोजित हुआ है? बेंगलुरु के अंदर आयोजित किया गया है।
South eastern coal field limited की गेवरा खदान एशिया की सबसे बड़ी कोयला खदान बनेगी, यह किस राज्य में स्थित है? तो साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड की गेवरा खदान है वो एशिया की सबसे बड़ी कोयला खदान बनेगी, ये किस राज्य में है? तो ये स्थित है, ध्यान रखना कहाँ पर है, यह है छत्तीसगढ़ के अंदर। किस राज्य में है? छत्तीसगढ़ के अंदर है स्थित है। किस राज्य में पहले जनरेटिव एआई शिक्षक आयरिस की पेशकश की गई? देखो आयरिस, आयरिस एक आपको बताया ये एक मानव की तरह है, आयरिस एक रोबोट की तरह है। ये क्या सरकारी स्कूलों में वह मानव की तरह बच्चों को पढ़ाएगा। तो सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई है केरल के शैक्षणिक संस्थान में, केरल राज्य के अंदर इसकी शुरुआत है हो चुकी है। तो पहला जनरेटिव एआई शिक्षक आयरिस की पेशकश कहाँ की गई? केरल राज्य के अंदर। हाल ही में किस राज्य में पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना का उद्घाटन हुआ है? तो पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना का उद्घाटन हुआ है झारखंड राज्य के सीएम ने किया है। कौन है झारखंड के सीएम है? चंपई सोरेन। कौन है? चंपई सोरेन है और उन्होंने पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना की शुरुआत है की है। किस शहर में भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन की शुरुआत होगी? किस शहर में भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन की शुरुआत होगी? तो ये शुरुआत होगी बेंगलुरु के अंदर। कहां पर इसकी शुरुआत होगी? बेंगलुरु के अंदर इसकी शुरुआत होगी। किसने आगरा मेट्रो को कोलकाता से वर्चुअली रूप से हरी झंडी दिखाई है? हाल ही में किसने आगरा मेट्रो को कोलकाता से वर्चुअली रूप से हरी झंडी दिखाई? ये दिखाई अपने देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने। किसने? अपने देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने। हाल ही में किसने पहले नेशनल क्रिएटर्स पुरस्कार प्रदान किए हैं? हाल ही में किसने पहले नेशनल क्रिएटर पुरस्कार प्रदान किए? ये भी किसने किए? हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने पहली बार नेशनल क्रिएटर पुरस्कार 2023 प्रदान किए। तो ये अब की बार है तेईस व्यक्तियों को इसके लिए चुना गया, इस पुरस्कार के लिए तेईस व्यक्तियों को चुना गया। केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने 5 मार्च 2024 को संसद खेल महाकुंभ के तीसरे चरण का उद्घाटन किस राज्य के बिलासपुर में किया? ये किया हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में। कहां पर है? हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर के अंदर है। ये 5 मार्च 2024 को संसद खेल महाकुंभ के तीसरे चरण की शुरुआत है की है। किसानों की भंडारण सुविधा को आसान बनाने के लिए किसने ई किसान उपज निधि का अनावरण किया है? किसानों की भंडारण सुविधा को आसान बनाने के लिए किसने ई किसान उपज निधि का अनावरण किया? तो ये किया है पीयूष गोयल ने। किसने किया है? पीयूष गोयल ने इसका अनावरण किया। हाल ही में इंडिया यूके अचीवर्स अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया? हाल ही में इंडिया यूके अचीवर्स अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया जोया अख्तर है और अस्मा खान को। तो इसका उत्तर हो जाएगा ए और बी दोनों। तो ये दो साथी हैं, जोया अख्तर है और अस्मा खान है, इन दोनों को इंडिया यूके अचीवर्स अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया।
हाल ही में इंटरनेशनल एडवर्टाइजिंग एसोसिएशन का प्रतिष्ठित गोल्डन कंपास अवार्ड किसे मिला? तो ये मिला है आपको पता है श्रीनिवासन स्वामी को। ऑप्शन नंबर सी किसको मिला? श्रीनिवासन स्वामी को इंटरनेशनल एडवर्टाइजिंग एसोसिएशन का प्रतिष्ठित गोल्डन कंपास अवार्ड मिला है। हाल ही में नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश कौन सा बन गया? तो ये आपको सभी को मैंने कल बताया था। तो नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश बन गया स्वीडन। कौन सा बन गया? तो ये बत्तीसवां है स्वीडन और फिनलैंड बन गया इकतीसवां, तीसवां आपसे पूछे तो अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम बन गया उनतीसवां। तो उनतीसवां ये तीस और इकतीस और बत्तीस, तो ये क्रम मैंने बता दिया। विश्व आर्थिक मंच भारत में कहा एआई केंद्र स्थापित करने के लिए समझौता किया? तो इसने किया है कर्नाटक राज्य में। तो जो विश्व आर्थिक मंच है वो भारत के कर्नाटक राज्य के अंदर एआई केंद्र स्थापित करने के लिए समझौता किया है। किस देश ने भारतीय श्रमिकों के लिए बीमा योजना की शुरुआत की है? किस राज्य, किस देश ने भारतीय श्रमिकों के लिए बीमा योजना की शुरुआत की? ये की, की है यूएई ने। आपको पता है लगभग जो अपने जो भारतीय श्रमिक है वो सबसे ज्यादा है, वो यूएई के अंदर काम करते हैं श्रमिक है, लेकिन वहां पर किसी कारणवश उनकी अगर उनकी मृत्यु हो जाती है उनके लिए बीमा योजना की वहां पर शुरुआत की है किसने? यूएई ने शुरुआत की है। तो ये थी आज की अपनी क्लास। आज संडे था तो संडे के दिन हमने पीछे का रिवाइज मैंने करवा दिया है, क्योंकि अपने पीछे का करंट अपने पढ़ना जरूरी है। तो और इसके अलावा इसका जो टेस्ट है वो कल आपको ऐप के अंदर है मिल जाएगा, इसका टेस्ट मिल जाएगा ऐप के अंदर है। बढ़िया तरीके से आप प्ले स्टोर से PRATAP CLASSES का ऐप डाउनलोड करें, वहां से टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो। अपनी जितनी भी सारी टेस्ट सीरीज चल रही है ना, इन सभी की एक साल की वैलिडिटी है। आप बढ़िया तरीके से टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेना, एक साल तक आपका जो है वैलिडिटी रहेगी। तो ये इसके लिए आपके लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। असिस्टेंट लोको पायलट के लिए चल रही है। और आज मैंने जो आपको ये वीकली क्लास दी है इसका टेस्ट आपको कल ऐप के अंदर है मिल जाएगा। जो पूरे साल की वार्षिक करंट की टेस्ट सीरीज है ना, उसके अंदर आपको टेस्ट भी मिल जाएगा। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को ज्यादा से लाइक शेयर करते रहना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।